काम की तलाश में फिर रही औरतों का विश्वास जीत कर उन्हें एक ऐसे काले जाल में फसाया गया जिनकी उन्हें बिलकुल भी उमीद नहीं थी जी हाँ, दरसल सी हौर में पुलिस ने एक बड़े सेक्स रैकेट का भांडा फोड किया है इस सेक्स रैकेट में शामिल महिलाएं अनुपमा तिवारी नाम की औरत के जहासे में फस कर प्रोस्टिट्यूशन के लिए मजबूर हो जाती अब आप सोच रहे होंगे कि आखिरी अनुपमा तिवारी है कौन तो आपको बता दें कि अनुपमा ही वो महिला है जो इस सेक्स रैकेट को चलाती थी इस सेक्स रैकेट में पकड़ी गई महिलाएं दरसल अनुपमा तिवारी के पास काम की तलाश में आई थी अनुकमा इन महीलाओं को समाज के कार्यों में जुड़ने के लिए प्रोटसाहिद करती थी एक बनाबटी पहचान लेकर कभी अपने आपको अनुकमा पत्रकार बताती तो कभी एक नेता साथ ही में ये अपने फेस्बुक पेज़ पर भी कई वी आईपीज के साथ फोटो शेयर करती ये सारा खेल औरतों को फसाने के लिए ही खेला जाता जिसमें बड़ी आसानी से अनुकमा पर भरोसा कर सारी औरते उसके साथ जुड़ जाती इसके बाद ये चलाक महीला किसी बहाने से महीलाओं को सिहौर बुला लेती और वहां उनकी मजबूरी का फाइदा उठा कर उन्हें प्रोस्टिक्यूशन के लिए मजबूर करती इस औरत पर भरोसा कर बैटी महीलाओं के तयार होते ही अनुकमा इन्हें सेक्स रैकेट के वाट्साप ग्रुप में एड़ कर देती इस घिनाओने रैकेट को चलाने के लिए अनुकमा सिरफ शादी शुदा औरतों को ही टार्गेट करती एक बार जब महीलाएं इस धंदे में उतर जाती तो उससे निकलना इनके लिए नामुम्किन हो जाता क्योंकि अनुकमा इन्हें ब्लैकमेल करना शुरू कर देती SSP सिहौर समीर यादव ने इस मामले पर रोशनी डालते हुए बताया कि कैसे अनुकमा इन औरतों को मजबूरी और बदनामी के डर से काबू में रखती और इसी वज़ा से इतने लंबए समय तक ये इस सेक्स रैकेट को बेखौफ चला पाई पुलिस को अनुकमा के कॉन्टैक्ट में 15 से ज़ादा महिलाओं की सूचना मिली है आपको बता दें कि रविवार देर रात छापे के दौरान पुलिस ने इस रैकेट में शामिल चार लड़कियां तीन कस्टमर, ड्राइवर और महिला मैनेजर को अरेस्ट कर लिया था लेकिन कारवाई के बाद जब सच सामने आया तो सभी महिलाओं को बॉन्ड भरवा कर छोड़ दिया गया बेर रिपोर्ट क्राइम तक